हाई गाईज, वेलकम बैक टू माय चैनल, आप सब वीवर्स के लिए हमेशा में डिफरेंट कार्स और बाइक पर वीडियो लेकर आता हूँ, बट खुद की बाइक पर एक डिटेल वीडियो ना है, ऐसा हो नी सकता, फाइनली आज हम रिव्यू करने वाले मेरी अल न्यू ट् 2024 कावासा की Z900 ली है, राइट वीडियो तो हमने डाल दीती, बट बहुत सारे सब्सक्राइबर्स के वीवर्स के कॉमेंट आ रहे थे, कि इस पर एक डिटेल वीडियो कब लेकर आओगे, स्पैसिफिकेशन पर, तो आज इसके सारे स्पैसिफिकेशन जानने वाले हैं, ज्य इसके बता देता हूँ, सिर्फ दो कलर आपको मिलते हैं, यह अपना है, अब देखो, मैं स्पैसिफिक कलर का नाम लूँगा, आपको कनिफिशन हो जाएगा, बट बताना चाहूंगा, जो यह गृन फ्रेम वाला कलर है, यह कलर मिलने वाला है, और मुझे कई नहीं यहीं ज जब भी कभी Z900 के looks के बारे में बात आती है, front profile आप देखो कितनी aggressive यहाँ पर मिलती है, front में आपको full LED setup यहाँ पर देखने को मिलने वाला है, high beam and low beam के साथ, साथी में इसके LED DRLs रहने वाले है, एक बार में आपको on करके दिखाता हूँ, जिससे proper visibility आपको मिलेगी, तो कुछ इस type का setup रहने वाला है, जो कि high beam and low beam के साथ आपको मिलता है, throw काफी बढ़िया है, बहुत सारे लोग upgrade भी कराते है, headlamp बट अभी manage इतनी चलाई है नो मुझे तो कोई requirement लगी नहीं, upgrade करने की, अब आते हैं इसके front setup की और, तो यहाँ पर आप देखोगे तो आती में मैंने as a necessary, यहाँ पर folk protectors भी लगवा है, EBS आपको मिलता है, deal channel EBS के साथ यह बाइक आती है, suspension setup की बात करें, तो front में आपको शोगा के USD suspension मिलते है, upside down suspension, 41 mm की इसकी travel length रहने वाली है, suspension का response काफी बढ़िया है, बट यह आपको pre-load and rebound adjustment के साथ मिलते है, जिसे आप यह यहाँ से adjust कर सकते हो, एक side ही दिया है, यहाँ पर adjustment, यहाँ से आप compression and rebound adjust कर सकते हो, साथ ही में turn signals की बात करें, तो आपको LED turn signals ही मिल जाते है, flexible तो बिल्कुल भी नहीं है, सुपर भाइगर आप ओन करते हो, तो इसे public areas में पार करना तो मैं बिल्कुल भी suggest नहीं करूँगा, यह color का देखो, night में एक अलग response आएगा, दिन में अलग response आता है, और अभी बहुत सारे mods हम इस गाड़ी में कराने वाले, सबसे पहले बढ़ते हैं, accessories मैंने क्या क्या लगाई, यह मैं आगे बताऊँगा, पट finally बढ़ते हैं इसके engine की और, तो friend में past एक बार viewers को दिखा द और कि यह engine produce करता है, frame sliders हमने यहाँ पर showroom से ही लगवा है, retro cross के, fork protector में आपको बता दिये थे, engine cowl आपको यहाँ पर मिल जाता है, gray color का जो की उपर के panels भी रहने वाले है, तो यह gray, green and black color का पूरा mixture है, साथी में ground clearance की बात आती है, 145 mm का ground clearance है, अभी जितने भी बड़े breakers आ है ना, उस पर मुझे टकराने जैसा तो कोई भी इशू नहीं आ है, साथी में यहाँ पर आप देख सकते हो, engine कितना huge यहाँ पर लगता है, tire pressure की बात करें तो front में आपको 36 PSI रखना पड़ता है, rear में 42 PSI, साथी में tire profile में आपको नहीं बताई थी, front में आपको मिलते है 120 20x70R 17-inch के tubeless tire, काफी broad यहाँ पर देखने को लगते है, oil level की बात करें तो around 3.5-4 liter की बीच में इसमें oil आता है, जो कि कावा साकी है, फिर आप कौन सा भी अच्छा oil डलवा सकते है, आपकी choice की परेवट में recommend करूंगा, showroom से ही डलवाना, साथी में oil level यहाँ पर show कर रहा है opposite side आपको मैं इसका gear system एक बार बता देता हूँ, so कुछ इस type से आपको 6-speed gearbox मिलता है, 1-down, 5-up इसके gear system रहने वाले, quick shifter जिसी features इस गाड़ी में अभी भी missing है, but gear shifting वैसे बहुत smooth है, अभी मैंने जितनी भी चलाई है, मुझे चलाने में कोई भी issue नहीं आया है, rear suspension की और हम पर बहुत जादा दिया, और pillion seat भी काफी चोटी है, अभी हाला कि लंबी राइड में प्लान करने वाला हूँ, उसके बाद जो मेरा owner's experience रहेगा, उसमें share करूँगा कि पीलियन seat कैसी क्या है, साथी में यहां पर आएंगे तो यह stock exhaust है, इसका sound भी में आपको सुना ही द अभी काफी सूधींगे यह sound, बट सुपर वाइक ओन कर रहे हैं और full system exhaust नहीं लगा है, ऐसा हो नहीं सकता, first service के बाद full system का plan करने वाले हैं, अब rear की और आते हैं, because rear से इस गाड़ी को देख के आपको मज़ा आ जाएगा, tail lamp में on कर देता हूँ, यह देखो यार guys, 180 section tire, क्य नेक्स लेवल इसकी rear profile को look यहां पर provide कर रहे हैं, अभी दख सब्सक्राइब नहीं करा है, तो कर लेना, साथी में turn signals यहां पर मिल जाते हैं, यह पूरी tail आपको यहां तक की मिलती है, यही आपको काफी छोटी लग रही होगी, बट फिर भी बहुत सारे owners हैं, जो tail tidy यहां इंस्टॉल करा लेते हैं, रियर में आप देख सकते हो कुछ इस टाइप के soft compound 180 section tires आपको मिलते हैं, यहां पर आपको दिखाना चाहूंगा, निसीन के rear में आपको disc brakes मिल जाते हैं, रियर में single disc brake मिलते हैं, जो की 250 mm के रहने वाले, तो overall braking response बहुती बढ़िया है, यहां पर म इगनर भी इसे चला रहे हो, बहुत ज़्यादा comfortable feel होने वाली है, आप posture खुछ चेक आउट कर सकते हो, काफी control में लगती है, अगर आप lean करके भी चला रहे हो, cities में चला रहे हो, highway पर चला रहे हो, बहुती comfortable रहने वाली है, 820 mm की seat height मिलती है, तो आपकी height 56-57, flat foot तो नहीं क पाऊगे, 58-59 से 6 feet जो है वो काफी comfortable इस पर बैठ सकता है, बट जो tall riders है उन पर गाड़ी थोड़ी छोटी लगेगी, हला कि बलकी बहुत है, जिनकी height 56-58, 59 है उनकी उपर यह गाड़ी overall perfect लगती है, मेरा poster भी आप यहाँ पर चेक आउट कर सकते हो, साथी में अब रियर seat की बात करते हैं, तो rear seats एक बार viewers को पास से दिखाना, यहाँ आपर देख सकते हो, कितनी छोटी सी seat प्रोवाइड करिए, कहीं न कहीं आप long touring कर रहे हो, तो back tank के tour करना वो एक बहुत बढ़ा task हो जाता है, और आला कि बहुत सारे लोग cowl भी install कराते हैं, जिनको proper लंबी rides करनी अकेले ही चलाना prefer करते हैं, बट पीलियन के लिए छोटी seat है, और पीलियन को rider को पकड़के बैठना पड़ता है, पीछे कोई भी आपको grab rail जैसा feature नहीं दिया है, साथ ही मैं fuel tank की बात करें, तो यहाँ पर आपको दिखा देता हूं, पास से, पहले आप देख सकते हो, यह आपको metal मिलने वाला है, glossy black color में, यहाँ पर आपको पूरा fiber मिलता है, जो की gray color रहने वाला है, कावसाकी की यहाँ पर आपको badging देखने को मिल जाती है, fuel tank capacity की बात करें, तो आपको 17 liters का यहाँ पर fuel tank मिलने वाला है, और इसमें XP 95 petrol डलता है, जो की premium वाला petrol है, normal petrol, company suggest नहीं क console की बात करते हैं, guys, थोड़ा ज़्यादा deep में बात नहीं करेंगे, overview जल्दी से देदूंगा नहीं तो video बहुत ज़्यादे डीटेल हो जाएगी, on करते हैं कुछ इस type का interface आता है, ZX6R में, कुछ इस type का cluster मिलने वाला है, same है दोनों में, साथी में handle bar आप यहाँ पर check out कर स self, साथी में इसके instrumented cluster की बात करें, तो पूरी आपको TFT display मिलती, LED, जिसमें आपको चार riding modes मिलते हैं, जैसे मैं press करके रखूँगा यह वाला बटन, यहागई रेन mode पे, फिर से press करके रखते हैं, यहागई rider mode पे, rider mode पे भी आप power यहाँ पर अपने according set कर सकते हो, इसमें जाएंगे न, तो आप देख सकते हो, इसमें power जो है, फुल and low कर सकते हो, साथी में KTRC आता है, कावासा की traction control, जिसे आप 123 कर सकते हो, यहाँ आप आफ भी कर सकते हो, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आप का indication आ गया है, raw power enjoy करनी है, बाइक पे अगर control आ गया है, उसके बाद ही features, total time, battery indication, average show कर रहा है 15.6 का, तो overall सारी needed information, यह TFT display show कर देती है, alright guys, video conclude करते है, I hope आपको सारे इसके specifications clear हो गए होंगे, ज्यादा डीटेल में हम गए नहीं तो आप सब viewers भी बोर हो जाते है, इस bike का नेम तो अभी भी मेरे दिमाग में नहीं आ रहा है, मैंने आप सब को बोला इस bike के लिए करने वाले नए channel की मैं जल्दी announcement करूँगा, overall कैसी लगी यह bike comment में जरूर बताना, किसकी dream bike के यह भी share करना, और यार इस video के थुरू channel पर आया होना, तो please like करना, एक अच्छा सा comment कर देना, इन channel को subscribe करके जरूर जाना